Facebook account से आप पैसे तभी कमा सकते हैं जब आपके Facebook Reels and Videos पर ज़्यादा ज़्यादा व्यूज आएं और आपके Facebook account पर ज़्यादा ज़्यादा follower आएं अब problems यह आती है कि आपके Reels and Videos पर व्यूज नहीं आते आपके account पर follower नहीं आते complete solution देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर वीडियो को without skip किये हुए देखिएगा क्योंकि अगर वीडियो को आपने skip किया और आपने एक भी setting को miss किया तो सायद आपके Reels and Videos पर व्यूज नहीं आएंगे आपके Facebook account पर follower नहीं आएंगे तो हम चलते हैं Facebook account के अंदर and step by step आपको size settings को करके दिखाते हैं सबसे पहले आपको अपना Facebook account उपन कर लेना है and नीचे profile वाले icon पर आपको tap करना है इसके बाद आपको दुबारा से setting पर tap करना है नीचे scroll करेंगे आप तो आपको यहाँ पर एक setting मिलती है how people can find and contact you इसके आपको tap कर देना है इसके बाद सबसे उपर जो setting आपको दिख रही है who can send your friend request इसके आपको tap करना है and इसको आपको everyone कर देना है इससे क्या होगा कि आपको हर कोई friend requesting भेज सकता है और आपको जितनी friend requesting आएंगी आप उनको accept करते हो वो आपके follower में convert हो जाते है तो इससे आपके follower जल से जल complete हो जाते है इसके बाद आपको back चले जाना है नीचे आपको एक setting दिखाई दे रही है do you want search engine outside facebook to link to your profile इसके आपको tap कर देना है and इसको यहाँ पे allow search engine outside of इसको आपको enable कर देना है इसके बाद back चले जाना है इसके बाद सबसे नीचे आप देख सकते हैं allow your profile to be recommend to people looking at similar profile इसके आपको tap कर देना है and इसको आपको enable कर देना है इससे क्या होगा कि facebook आपके account को ज़्यादा ज़्यादा लोगों को recommend करेगा और आपकी profile जितने ज़्यादा लोगों को recommend होगी उतने ही जल्दी आपके follower increase होंगे इसके बाद आपको back चले जाना है इसके बाद नीचे आपको एक option दिखाई दे रहा है reels का इसके आपको tap करना है allow anyone to remix your future public reels इसको आपको enable कर देना है इससे क्या होगा कि आपके reels आप अपने profile पे जो भी reels upload करेंगे उस reels के साथ में और लोग remix बना पाएंगे इससे आपके reels को भी reels मिलेगी प्लस आपके account के भी reels मिलेगी तो इसको आपको on कर देना है इसके बाद यहाँ पे नीचे आप setting देख रहे हैं allow others to share your reels to their story इसको भी आपको enable कर देना है and सबसे नीचे और सबसे important setting जो है वो है यह reels default audience यहीं पे आप लोग मिश्टेक कर देते हो इसको आप friend को कर देते हो इसको आप tap करेंगे यहाँ इसको आपको public कर देना है public करने से क्या होगा कि आपकी जो आप अपने account पे जो real upload करेंगे वो real जादा जादा लोगों तक पहुचेगी वो limited नहीं रहेगी आपकी reels जादा जादा लोगों को पहुचेगी और आपको बता ही है कि आपकी reels जादा लोगों तक पहुचेगी उतने जादा views आएंगे तो इन important settings को आज ही अपने Facebook account में कर लीजिए और guarantee है मेरी मैंने खुद भी अपने Facebook account में ये follow किया है and Facebook page में भी मैंने settings को follow किया है आने वाली वीडियो जो next वीडियो होगी वो मेरी Facebook page पे होगी मैंने इन settings को करके अपने Facebook account and Facebook page आप मेरे 10,000 follower complete किया है अपने facebook page के उपर और मेरा जो facebook page है वो in steam add and add on range से monetize भी हो चुका है और मैं earning भी कर रहा हूँ तो इन settings को आप कर लीजिए 110% आपकी reels and videos पर views आएंगे and आपके facebook account पो follower भी बढ़ेंगे और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like जरूर कर दीजिएगा और मेरे facebook account को अगर आपने follow नहीं किया है तो follow भी कर लीजिएगा क्योंकि आने वाले time में मैं आपको ऐसी सी settings बताने वाला हूँ कि आप जल से जल अपने facebook account and facebook page को monetize करा के पैसे कमा सकोगे सो हम मिलते हैं next वीडियो में